बढ़ते हैं आगे। मशहूर उद्योगपति और करोड़ों दिलों पर राज करने वाले टाटा सन्स के चेयरमैन रतन नवल टाटा पंचतत्व में विलीन हो गए। छियासी साल की उम्र में उनका निधन हुआ है। मुंबई के वर्ली में पूरे राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया गया है।
उनके निधन पर पूरी दुनिया ने शोक जताया। मुंबई में उन्हें अंतिम विदाई दी गई। उनके अंतिम दर्शन के लिए सियासत से लेकर सिनेमा, उद्योग से लेकर अर्थव्यवस्था तक हर क्षेत्र के लोग इस महान शख्सियत को नमन करने पहुंचे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मुंबई पहुंचकर रतन टाटा को श्रद्धा सुमन अर्पित किए। एस्सेल ग्रुप के चेयरमैन और पूर्व राज्यसभा सांसद डॉक्टर सुभाष चंद्रा ने रतन टाटा को श्रद्धांजलि दी और कहा कि जी ग्रुप उनके जीवन पर एक फिल्म बनाएगा।
इसीलिए जी ग्रुप ने आज निर्णय किया है कि उनके ऊपर, उनकी जीवन के ऊपर एक biographical film, full length film बनाई जाएगी।
रतन टाटा से जुड़ी ऐसी कई कहानियां हैं जो उनके व्यक्तित्व को महान बनाती हैं। विदेश से पढ़ाई करने के बाद उन्होंने सबसे पहले अपनी कंपनी में एक मामूली कर्मचारी की तरह काम किया और अपने काम की उन्हें सैलरी भी मिलती थी। सत्तर के दशक में रतन टाटा ने झारखंड के जमशेदपुर में काम किया। जब उन्हें कारोबार की सभी बारीकियां समझ में आ गई, फिर उन्होंने ग्रुप में अपनी दमदार एंट्री की और अपनी मेहनत और काबिलियत की दम पर घरेलू कारोबार को आसमान की बुलंदियों पर पहुंचाने का काम किया।
तो रतन टाटा को अंतिम विदाई देते वक्त एक बहुत भावुक कर देने वाली तस्वीर देखने को मिली है। रतन टाटा के पार्थिव शरीर के पास बैठा उनका डॉग गोवा ये मानने को तैयार नहीं हुआ कि अब उनके रतन नहीं रहे। काफी देर तक वो उस ताबूत के पास बैठा रहा जिसमें रतन टाटा का पार्थिव शरीर था। लोग उसे हटाने की कोशिश करते रहे, लेकिन डॉग अपने मालिक से जुदाई का कोई पल जाया नहीं होने देना चाहता था और बेहद ही मायूस होकर बैठा रहा। डॉग गोवा की कहानी भी बेहद दिलचस्प है। दरअसल ऐसा बताया जाता है कि रतन टाटा जब एक बार गोवा गए थे, उस समय ये डॉग उनके पीछे आ गया था। तब रतन टाटा ने उसको अपने साथ लेकर मुंबई आ गए और इस डॉग का नाम गोवा रख दिया।